Good morning, good afternoon, good evening and good night. Most welcome जब भी आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। हेलो प्यारे विद्यार्थियों, मैं सूरज अमीरो सेठ स्वागत करता हूं आपको। और आज हम दमदार जोशीले अंदाज में सीखेंगे मॉडल 4। तो आइए स्टडी करने से पहले कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां विद्यार्थीगण कृपया ध्यान दें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये चैनल आपके स्टडी के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। टनटना नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कार्य मतलब काम होता है। काम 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 काम। अरे काम नहीं करते तुम, वो काम नहीं करता। अरे काम तो कर रहे हैं, काम नहीं तो बेरोजगार है। क्या वो वाला काम है सर जो काम हम आम लाइफ में करते हैं? काम को ही कार्य कहते हैं। लेकिन साइंस ना थोड़ा सा अलग है। जैसे कि अब जैसे अगर आप नॉर्मल भाषा में मैं आपके सर पे एक बैग दे दूं जिसमें आपके कपड़े हों बहुत सारे, या कोई भी सामान भारी दे दूं 20 किलो 30 किलो का, जो आप अपने सर पे लेके हो और उसको आप चल रहे हो, उसको क्या कर रहे हो, चल रहे हो। तो ऐसे कंडीशन में आ, आप कहोगे सर मैंने काम किया ना, देखो बहुत थक गया, बहुत गर्मी है, एकदम बहुत थकान लग रहा है। तो इस भाषा में तो मैं आपको बोलूँगा आपने काम किया है। लेकिन जब साइंस भैया के पास जाओगे ना, विज्ञान भैया के पास, बोलोगे और मैंने काम किया है ना, बोलेगा नहीं तुमने जीरो काम किया है, जीरो। बोले अच्छा ये कैसे? या मान के चलिए मैं आपको कहूँ किसी बक्से को धक्का देना है और आप बक्से को खूब धक्का दे रहे, खूब धक्का दे रहे, खूब धक्का दे रहे हैं। वो बात अलग है कि बक्से को आप धक्का नहीं दे पा रहे हैं, इसके पीछे भी लॉजिक है। बल तथा गति का नियम मैंने बताया था कि आपने जितना घर्षण बल उसका विपरीत दिशा में आपके लग रहा है उसके ज़्यादा आपको देना है, वो आप नहीं लगा पा रहे हैं एनीवे, लेकिन आपकी एनर्जी तो लग रही है, आप वहाँ एनर्जी दे तो रहे हो। तो ऐसे आम भाषा में अगर हम आपसे पूछोगे कि सर काम कर रहे हैं ना, देखिए मैं तो थक गया एकदम से ना, इतना मेहनत किया हमने, तो मैं बोलूँगा कि हाँ आपने काम किया। लेकिन अगर साइंस की भाषा में अगर आप मुझसे पूछोगे, विज्ञान की भाषा में पूछोगे, तो आपका काम है जीरो। आप दीवार को धक्का दे रहे हो, दीवार नहीं हिल रहा, लेकिन आप खूब धक्का दे रहे हो, खूब धक्का दे रहे हो, बहुत मेहनत किया। ऐसे आम लाइफ में तो कहोगे आपने काम कर लिया क्योंकि आपकी वो एनर्जी खर्च हुई है, लेकिन साइंस की भाषा में जीरो। तो आइए समझते हैं कि कब किस कंडीशन में साइंस में काम माना जाता है, कार्य माना जाता है, कब नहीं माना जाता। तो लेट्स स्टार्ट. यहां पर मैं लिखता हूं कार्य। सो कार्य है क्या, ये समझना पड़ेगा। कार्य को इंग्लिश में वर्क कहते हैं। प्यारे बच्चों, वर्क मतलब वर्क, जैसे होमवर्क, अच्छा वो वाला है क्या सर? देखो वर्क कहते हैं, और वर्क जो अगर आपको देखा जाए तो ये कहता है कि जब किसी वस्तु पर बल लगाते हैं, जब किसी वस्तु पर हम बल लगाते हैं और उस बल की वजह से उस वस्तु में बल की दिशा में क्या होता है, कुछ विस्थापन होता है, तो उस तब कहते हैं कि वह वस्तु कार्य कर रहा है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर जो है एक ऐसा पिक्चर ड्रॉ करूं, ये देखिए, ये मान के चलिए कि ये वाला जो है कोई ऑब्जेक्ट है और इस ऑब्जेक्ट को आप देखेंगे यहाँ पे, अगर यहाँ पे मैं एक बल लगा रहा हूँ एफ, एक बल लगा रहा हूँ एफ लगा रहा हूँ, यदि इस बल लगाने की वजह से ये वाला अब यहाँ पर आ गया, यानी कि आप देखते हैं ये बल लगाने की वजह से यहाँ आ गया, यानी इसके सेंटर इसके सेंटर के बीच का डिस्टेंस अगर ले लूँ मैं तो आप देखेंगे सीधा आ जा भाई, क्यों लंगड़ा टेढ़ा आ रहा है, आ गया सीधा इस तरह से। तो ये मान के चलिए एस दूरी तय किया इसने, कितना दूरी तय किया, एस दूरी तय किया। तो क्या यहाँ पर वर्क हुआ है, काम हुआ है? तो हुआ है ना। काम के लिए दो चीजें चाहिए आपको, वर्क के लिए क्या चाहिए, एक तो लगाया गया बल चाहिए, बल चाहिए, कौन सा बल जो आप लगा रहे हैं, और दूसरा विस्थापन चाहिए। विस्थापन कह सकते हैं, दूरी कह सकते हैं, ये एस हो गया और ये एफ हो गया। लेकिन कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है जो दूरी होगा ये बल की दिशा में ही होना चाहिए। आई अगेन रिपीट, जिस दिशा में बल लग रहा है उसी दिशा में वस्तु को आगे बढ़ना है। हेलो, मतलब अगर बल इधर लग रहा है तो वस्तु की जो विस्थापन है वो भी इसी दिशा में होना चाहिए, ये मोस्ट कंडीशन है। तो ये विस्थापन कैसा होना चाहिए, इसकी दिशा कैसी होगी, इस विस्थापन की दिशा की अगर बात करूं तो इसकी दिशा क्या होगी, जो बल की दिशा होगी, जो, जो बल की दिशा होगी वही विस्थापन की दिशा होगी। तो कहेंगे हाँ ये वर्क कर रहा है, ये काम कर रहा है। तो यहाँ पर जो वर्क का डेफिनेशन आ जाता है, यहाँ पर W से डिनोट करते हैं इसको, और ये होता है F इंटू एस। क्या होता है, F इंटू एस इसको बोलते हैं, यानी कि ये हो गया आपका बल गुणा विस्थापन। ये हो गया बल और ये क्या हो गया, बल की दिशा में विस्थापन। आई अगेन रिपीट, बल की दिशा में विस्थापन, तो यहाँ वर्क होगा। आइए कुछ और चीजें जान लेते हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पे क्या बता दूं, विस्थापन किसमें होता है, मीटर में, एफ किसमें होता है, न्यूटन में, तो वर्क किसमें हो जाएगा, न्यूटन मीटर में हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। वैसे वर्क कार्य होता है, ऊर्जा के बारे में बोलते हैं तो जूल में भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर जो है हम कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, वर्क का एक और मात्रक होता है जूल होता है। अगर वर्क का एक और मात्रक की बात करूं तो वो होता है क्या, जूल, जिसको हम लोग जे से डिनोट करते हैं, यानी एक जूल बराबर एक न्यूटन मीटर। आपको बोलेगा एक जूल को परिभाषित करें, तो एक जूल को परिभाषित करने का मतलब क्या हो गया, इसकी वैल्यू भी वन होनी चाहिए, इसका मान भी वन होना चाहिए। अरे बोलो, एक, एक न्यूटन का बल, जब किसी वस्तु पर एक न्यूटन का बल लगता है और उस वस्तु में बल की दिशा में विस्थापन एक मीटर का होता है, तब उस स्थिति में एक जूल कार्य होता है। तो एक जूल को परिभाषित करें, बहुत दमदार क्वेश्चन पूछते हैं। देखिए मैं लिख देता हूं यहाँ पर, अगर बोल दे एक जूल को परिभाषित करें, परिभाषित करें। अच्छा, कई बार ना जब हमें सवाल नहीं समझ में आता या सवाल हमसे नहीं बनता है तो बिल्कुल वैसा ही लगता है जैसे कोई भूत प्रेत या राक्षस आ जाता है और बोलता है ही ही हा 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 हा, अब बताओ कहाँ जाओगे तुम। और हम जो है एग्जाम के टाइम में देख कर एकदम इतना होपलेस से हो जाते हैं, इतना होपलेस से हो जाते हैं कि एकदम से थोड़ा-थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। जूल, ओ जूल कहाँ था, कौन से चैप्टर में था, क्या था कार्य, अरे यार पढ़े थे। इसलिए कहते हैं वो नौवत वहाँ पर ना है, इसलिए ढंग से पढ़ लो। तो एक जूल को परिभाषित करें, एक जूल का मतलब एक न्यूटन मीटर, इसका मतलब कह सकते हैं कि, कि क्या कह सकते हैं, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा जब किसी वस्तु, जब किसी वस्तु पर एक न्यूटन का बल लगने से, ज्यादा लिख दिया क्या मैंने, एक न्यूटन का बल लगने से उस वस्तु का विस्थापन बल की दिशा में कितना होता है बताओ भाई, बल की दिशा में कितना हो जाएगा, एक मीटर होता है। तब क्या कहेंगे, उस वस्तु द्वारा किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। तब वस्तु द्वारा लिखते हैं, तब वस्तु द्वारा किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। वाह वाह वाह, मजा आ गया। जब किसी वस्तु पर एक न्यूटन का बल लगने से उस वस्तु का विस्थापन बल की दिशा में एक मीटर होता है, तब वस्तु द्वारा किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। क्या बात है, मजा आ गया। यानी कि अगर हम देखें, समझेंगे कि यहाँ पर जो है इसका जो है कोई भी वस्तु ले लीजिए, उस पर कितना लगना चाहिए, वहाँ लगना चाहिए एक न्यूटन, और कितना दूरी जाना चाहिए, एक मीटर, तो एक जूल परिभाषित कर दिए। अब आपसे मैं कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ, जरूरी थोड़ी है कि हर वक्त बल उधर ही लगे जिधर विस्थापन हो। समझिए, जो मैंने कुछ सवाल आपसे पूछे थे, मैंने आपसे क्या पूछा था, मैंने आपसे पूछा था ये आदमी है, कहीं सर ये आदमी है या जोकड़ है, जो समझ लो, ऐसे ही फिजिक्स में दिखाते हैं। अब इसका हाथ काट देते हैं, अभी जोड़ भी देते हैं। और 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 लाल कलर का बैग सर पे लेके खड़ा, कूली हो गया ये तो। लाल कलर का बैग सर पे लेके खड़ा, इसको हाथ से पकड़ा, हाथ बड़ा लंबा है, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं तो इसके क्यों नहीं हो सकते। हम्म देखो जब ऐसा होता है और मान लो ये जो है ये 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 इधर की ओर जा रहा है, किधर की ओर जा रहा है, इधर की ओर जा रहा है, इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। चलो थोड़ा सा और करते हैं, कूली है तो और बटन डाल देते हैं, एक बैग और ले ले बेटा। चलो ये जो है अपने सर पे जो है मस्त एकदम से लेके इस तरह जा रहा है। अब इसमें आंख नाक कान मत बना देना आप लोग, बस इतना ही बना दो, गोल बनाओ, इसको लाइन खींचो दो नीचे और इस तरह से कर दो, डिजाइन हो गया। तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं, यहाँ पर ये यहाँ से यहाँ अगर मैं आगे बढ़ा दूं तो आप देखोगे, अगर इस लाइन को मैं आगे बढ़ा दूं इस तरह से और यहाँ पर मैं इसका बना दूं, हाथ हटा देता हूँ, हाथ हटा देता हूँ, ठाकुर ये हाथ मुझे दे दो, नहीं दे दे मुझे ये हाथ, मतलब गब्बर क्या चाहता था, सीधा नहीं काट सकता था। ये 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 कितना मज़ेदार चैप्टर है ना। अब देखो मैं क्या आपको बताना चाहता हूँ, मैं आपको बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि यहाँ से यहाँ जो आया, मान लो यहाँ से यहाँ आने में इसका जो है, यहाँ से यहाँ आने में एस डिस्टेंस तय किया इसने, यहाँ से यहाँ आने में इसने एस डिस्टेंस तय किया। जब एस सर तो थोड़ा सा नाटा हो गया है, हाँ वजन की वजह से नाटा हो गया है। <laughs> तो जब यहाँ से यहाँ आया एक, एक डिश लगा, लेकिन इसमें बल कौन सा लग रहा है, तो आप बल ध्यान से लग, देखोगे तो इसका बल नीचे की ओर लग रहा है। कौन सा बल लग रहा है, तो इसका बल ग्रेविटेशन, गुरुत्वाकर्षण का बल लग रहा है, जो गुरुत्व बल लग रहा है, जो धरती नीचे की ओर खींच रही है। मान के चलते हैं कि पूरा मतलब वजन के साथ में इसका द्रव्यमान एम है, सब मिला जोड़कर सबका एम है, तो यहाँ से इसका जो नीचे की ओर बल लग रहा है, कैसा नीचे की ओर बल लग रहा है, ये बल लग रहा है एम जी, और यहाँ भी कैसा बल लग रहा है, यहाँ पर बल लग रहा है एम जी। तो एक चीज़ आप देखेंगे यहाँ पर बिल्कुल कंडीशन जो है बदल गया है। कैसा कंडीशन बदल गया, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ जो है डिस्प्लेसमेंट इधर है, एस इधर है और एम जी इधर लग रहा है और बीच में बन रहा है 90 डिग्री। तो यहाँ पर तो बिल्कुल कंडीशन ही बदल, बदल गया ना। ये तो मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था कि बल लगेगा लेकिन बल लगने की दिशा में ही वस्तु लुढ़केगा, वस्तु आगे बढ़ेगा। और यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर तो ये बल लग रहा है नीचे की ओर और ये इंसान आगे की ओर इधर की ओर बढ़ रहा है, हैं? तो ये ऐसे स्थिति में आप देखते हैं कि ये तो बिल्कुल ही उस इस चीज़ को फॉलो ही नहीं कर रहा है, यानी बल की दिशा में तो है ही नहीं, कहाँ है बल की दिशा में। तो क्या ऐसे स्थिति में इस कूली ने कार्य किया है, पैसे इसको देना चाहिए। आप साइंस के विद्यार्थी हो, कूली से काम करवा लिया और उसके बाद कहते हो सर पैसे दो, बोले काहे का पैसा, बोले कि हमने काम किया, बोले तुमने काम नहीं किया है। बोले नहीं मैंने काम किया है। बोले तुमने काम नहीं किया है। अरे कैसी बातें कर रहे हैं, नीचे स्टेशन से वहाँ तक सामान मैंने आपका पहुँचा, आप कहते हैं हमने काम ही नहीं किया। अरे भाई नहीं काम किया। बोले साबित करोगे? मैं साबित करके दिखाऊंगा। कॉपी पेन प्रॉपर निकालेंगे, मस्त दिखाएंगे, देखो साइंस कहता है ना, यहाँ पे साइंस कहता है नीचे की ओर तुम्हारा बल लग रहा था और तुम इधर की ओर जा रहे थे, यहाँ तो 90 डिग्री बन रहा है, उस दिशा में तो है ही नहीं, इसलिए तुम्हारा बल नहीं लग रहा है। बोले अच्छा तो तुम पैसे नहीं दोगे, अब हम अपना बल लगाते हैं, पूरे टीम को बुलाएगा। <laughs> तो ये गलती मत करना, साइंस अपनी जगह है, लाइफ की चीज़ें अपनी जगह है, ठीक। इसको हम थोड़ा सा और बेटर तरीके से अंडरस्टैंड करते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ज़रूरी नहीं है कि हर बार बल जो है उसी दिशा में लगे। अच्छा, ऐसी स्थिति भी उत्पन्न हो सकती है। कैसी सर, कैसी स्थिति उत्पन्न हो जाएगी? देखो कैसी स्थिति उत्पन्न होगी। ऐसा भी पॉसिबल है कि ऐसा भी पॉसिबल है कि ये वाला वस्तु यहाँ पर हो, ये वस्तु यहाँ हो और बल जो है ऐसा लग रहा हो। मैं अभी बल लगा के दिखाता हूँ आपको, अभी बल लगा के दिखाते हैं जी, बल कैसा लगेगा। हाजिर हो रेड जी, रेड मार्कर। देखो मान लो इस सेंटर से बल इधर ऐसे लग रहा है एफ, और यहाँ पर भी जो है बल ऐसे लग रहा है एफ, वही बल की दिशा है। लेकिन यहाँ पर जो है ब-, विस्थापन का दिशा जो इस दिशा में, ये एस हो गया, यहाँ भी क्या हो गया एस हो गया। तो विस्थापन कैसा हो रहा है, विस्थापन एस इस दिशा में हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो है कई बार होता है ना कि हम तिरछा चीज़ों खींचते हैं, कई बार लकड़ी वगैरह आपने देखा होगा कि हम ऐसे पकड़ के रस्सी खींचते हैं ऐसे करके, तो थोड़ी ना कि वो उड़ जाता है। मतलब कि अगर इसको हम तिरछा ऐसे खींच रहे हैं तो ज़मीन प-, वो गुरुत्व का बल भी तो नीचे उसको लग रहा है ना, तो वो थोड़ी ना कि रस्सी के ऊपर ही जरा रास्ता बना के आ जाएगा, ऐसा तो होगा नहीं। तो ऐसी स्थिति में कैसे हम निकालेंगे कि यहाँ पर वर्क किया गया है कि नहीं वर्क किया गया है। तो ऐसी स्थिति में आपको मैं एक बहुत बढ़िया सा फार्मूला बता रहा हूं, जिस फार्मूले से आप एंगल को देखना और एंगल को देखकर चुटकियों में आंसर बता देना। आपने ट्रिगोनोमेट्री पढ़ा होगा या नहीं तो आप पढ़ोगे, आपके मैथमेटिक्स में है, ट्रिगोनोमेट्री में आपने पढ़ा होगा। देखिए इस बल को अगर ऐसे बनाया जाए, ये वाला लग रहा है एफ, लग रहा है एफ, इसको अगर इधर की ओर दिया जाए, ठीक, और एक लाइन ऐसे खींचा जाए ग्राफ पे अगर बनाऊं तो, तो आप देखेंगे यहाँ पर दो तरह की लाइनें बन गई। आप आगे क्लासेस में पढ़ेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इस बल को दो हिस्सों में बांट सकते हैं, ये एक बांट सकते हैं, एक एफ एक्स, एक्स एक्सिस पे एफ एक्स हो गया और ये एफ वाई हो गया, दो हिस्सों में बांट देते हैं। जब दो हिस्सों में बांटते हैं तो हमें कौन सा चाहिए, एफ वाई नहीं चाहिए, हमें एफ एक्स चाहिए। तो एफ एक्स का मतलब वो ये हो गया कि इस एफ वाई को उठा के यहाँ पर डाल देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा, एफ वाई आ जाएगा। तो इस देखिए एक समकोण त्रिभुज बन गया, ऐसा समकोण त्रिभुज बन गया।
ये समकोण त्रिभुज बन गया, ये वाला एफ हो गया, ये वाला एफ एक्स हो गया और ये वाला एफ वाई हो गया और ये थीटा हो गया। यही थीटा जो यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये वाला एंगल होता है, आपके बुक में दिया नहीं है, लेकिन मैं, मेरा मन नहीं माना, मुझे लगा मुझे बताना चाहिए तो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर ऐसे कुछ प्रश्न आ जाए तो आप जवाब दे सकते हो, ठीक। तो अभी क्या होगा यहाँ से कि हमें चाहिए क्या, एफ एक्स चाहिए, हमें चाहिए ये वाला क्वेश्चन मार्क, हमें ये चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, हमें एफ वाई नहीं चाहिए, हमें चाहिए एफ एक्स, ये वाला हमें चाहिए और एफ दिया हुआ है। तो आप देखेंगे यहाँ पर एक कॉस थीटा का फॉर्मूला होता है। कॉस थीटा कहता है, अगर आप कॉस थीटा का फॉर्मूला लगाएंगे तो कॉस थीटा कहता है यहाँ पर कि जो आपका आधार होता है, आधार कौन सा हो गया, एफ एक्स हो गया, और आपका कर्ण, कर्ण हो गया एफ। बताए लाल बटे कक्का होता है, लाल बटे कक्का, लंब बटे कर्ण साइन थीटा, आधार बटे कर्ण कॉस थीटा और लंब बटे आधार टेन थीटा। तो ये जो आपको मैंने बताया था कि ये लंब बटे आधार टेन थीटा होता है, ये चीज़ें होती है, आपको बता दिया था। अगर इधर नहीं दिख रहा हो तो मैं यहीं पर लिख देता हूँ, यहीं पर टेन थीटा। देखिए तो हमें कॉस थीटा चाहिए, कॉस थीटा इसलिए चाहिए क्योंकि अगर मुझे एफ बाई चाहिए होता तो मैं लंब वाला लेता, लंब मतलब साइन थीटा लेता, लेकिन यहाँ पर मुझे आधार चाहिए। ये कोई रटी रटाई चीज़ें नहीं है, ये एक त्रिकोणमिति है, आपके ही मैथमेटिक्स के चैप्टर में है, वो केवल अंडरस्टैंड करवा रहा हूँ मैं यहाँ पर, क्योंकि हमें एफ एक्स चाहिए यहाँ पर। तो एफ एक्स के लिए फिर क्या करना पड़ेगा, F x is equal to क्या आ गया, देखिए एफ कॉस थीटा आ गया। यानी कि अगर आप कोई भी बल कैसे भी लग रहा हो, बस आप एक उसका एंगल पता कर लीजिए कि कितना एंगल है उसका, ये एंगल केवल आप पता कर लेंगे और उसके बाद आपको पिक्चर पूरा क्लियर हो जाएगा कि अगर नीचे की दिशा में अगर हो रहा है, वैसा बल लगाया हमने और बल लगा के इस दिशा में जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम इसी दिशा के बारे में, क्योंकि इस ये जो बल आपका लग रहा है इसके दो हिस्से हैं, एक एक्स एक्सिस में है, एक बाई वाले अक्ष में है। तो हमें एक्स अक्ष वाला चाहिए तो वो कॉस थीटा से मिलेगा। तो प्रॉपर फार्मूला या वर्क का क्या बन जाएगा, वर्क का फार्मूला हो जाएगा W is equal to F S cos theta हो जाएगा यहाँ पर। तो ये आपका हो गया कॉस थीटा की वैल्यू कितनी कितनी होती है। तो अभी आप पढ़ोगे कि अगर आप कॉस 90 डिग्री लोगे तो उसकी वैल्यू जीरो होती है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जीरो होती है और कॉस जीरो डिग्री की जो वैल्यू होती है वो वन होती है। बाकी बीच की अगर कुछ वैल्यूज होंगे तो उसको आप निकाल सकते हो। जैसे अगर बीच की वैल्यू मैं लिखूं, अभी आप पढ़ोगे डिटेल में, जैसे मैं लिखूं कॉस थर्टी डिग्री, फिर मैं लिखूं अगर मान लो कॉस फोर्टी फाइव डिग्री और कॉस सिक्सटी डिग्री, तो आप देखो अलग अलग वैल्यू इनके आते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं कि कॉस थर्टी कितना होगा, कॉस फोर्टी फाइव कितना होगा, इसके लिए भी कुछ ट्रिक आपको बता देता हूं, उस ट्रिक को आप फॉलो करोगे भूली हुई चीज़ों भी आपको याद आ जाए। आपको क्या करना है, ऐसे करना है, देखिए आपको लिखना है ऐसे करके one two three four zero, ए, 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 पूरा सिखाऊंगा मैं, ऐसे मेरी आदत नहीं है। जीरो वन टू थ्री फोर सब में फोर से कर देना है डिवाइड, कर दिया डिवाइड। उसके बाद सबको अंडर रूट में कर देना है, कर दिया अंडर रूट में। हालांकि ये वैल्यूज दिए रहेंगे, कॉस थर्टी फोर्टी फाइव ये सब रहेगा तो दिया रहेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको सिखा रहा हूँ। अभी मैथमेटिक्स भी मैं आपका पढ़ाऊंगा। तो अभी आप देखो, अगर यहाँ ये सबसे पहले साइन थीटा आता है, तो साइन थीटा में ये जो वैल्यू आ रहा है, ये डाटा आएगा जीरो डिग्री का, ये आएगा थर्टी डिग्री का, ये आएगा फोर्टी फाइव डिग्री का, ये सिक्सटी डिग्री का आएगा और ये नाइन्टी डिग्री का आएगा। तो यहाँ चार्ट ऐसा बन जाता है, ये चार्ट बन जाता है, कैसा बन जाता है देखो, ये जो चार्ट बनता है ये, ये हो गया साइन थीटा का और ये हो गया कॉस थीटा का, नीचे वाला हो गया कॉस थीटा का। बाकी डिटेल आगे का आगे पढ़ोगे, बस इतना मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर मुझे साइन थीटा यहाँ कैसे चाहिए, जीरो बटे फोर कितना आ जाएगा, ब्लैक कहाँ, ब्लैक ब्लैक, ये जीरो आ गया। अब सा ये थर्टी, थर्टी का मतलब क्या, वन बाई टू। अगर आप इसको निकालोगे तो ये टू टू या फोर, ये आ जाएगा वन बाई रूट टू, ये आ जाएगा रूट थ्री बाई टू। क्यों रूट थ्री बाई टू आएगा, क्योंकि फोर है नीचे और फोर होता है टू इंटू टू, वो निकल गया। ये फोर इंटू फोर कट जाएगा वन, तो ये वन आ गया। तो जो साइन थीटा हम लिखते हैं, जैसे साइन जी, साइन थीटा हटा दो, केवल साइन और कॉस लिखो, थीटा की जगह ये ले लो, sine zero degree zero, sine thirty degree one by two, sine forty five degree one by root two, sine sixty degree root three by two, sine ninety degree one. इसके पीछे से आप चलो, जैसे साइन नाइन्टी का जो वैल्यू होगा वो कॉस जीरो का होगा वन, ये रूट थ्री बाई टू, फिर इधर आ जाओ वन बाई रूट टू, फिर ये वन बाई टू, तो ये जीरो। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि कॉस नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, कॉस नाइन्टी की वैल्यू जीरो होती है और कॉस जीरो की वैल्यू वन होती है। अगर कॉस थर्टी की वैल्यू निकालूंगा तो कितना आ जाएगा, रूट थ्री बाई टू। अगर मैं निकालूंगा कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू तो कितना आ जाएगा, वन बाई रूट टू। और कॉस सिक्सटी की वैल्यू निकालूंगा यहाँ पर तो कितना आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ से अलग अलग वैल्यूज हमने निकालना सीखा। हालांकि प्रश्न में ये आपको दिया जाएगा अगर इस तरह की चीज़ें रहेंगी तो। तो आइए थोड़ा सा समझते हैं, समझने की हम कोशिश करते हैं। देखिए ये जो केस हमने लिया था, इस वाले केस को जरा ध्यान से आप देखें, इस वाले जो केस को मैंने दिया था, तो इस केस में आप देखेंगे यहाँ पर जो बल लग रहा है वो जिस दिशा में लग रहा है उसी दिशा में विस्थापन भी हो रहा है। यानी कि यहाँ पर जो है ये बल की दिशा है, ये है बल की दिशा एफ, और इसी दिशा में जो है, इसी दिशा में देखेंगे, इसी दिशा में अगर मैं लिखूं, यही दिशा इसी के ऊपर में बना दूं तो ये एस, यानी दोनों के बीच में जीरो डिग्री है। इस एक तीर को दूसरे के ऊपर रखेंगे जीरो डिग्री बन रहा है। जीरो डिग्री का मतलब है कि अगर मैं यहाँ डब्लू का formula F S cos theta से निकालूं तो आप देखेंगे यहाँ पर कि ऑलरेडी कॉस जीरो डिग्री का मान वन आएगा। तो यहाँ पर हम नहीं भी देते हैं तो भी जनरली जब लगता है कि उसी दिशा में चल रहा है जिस दिशा में बल लग रहा है, जैसे यहाँ लड़का खड़ा था आया फुचिक से धक्का मारा, वो आगे बढ़ गया। तो हमें पता है कि हमने जिस दिशा में बल लगाया वो आगे बढ़ गया, तो यहाँ पर कॉस थीटा का लफड़ा नहीं होता क्योंकि कॉस जीरो डिग्री ऑलरेडी वन होता है। लेकिन क्या है, हमने बल लगाया तिरछा, हमने बल उसको गए वहाँ से ऊपर थे ऐसे कर, छोटा बच्चा था उसको बाल खींच लिया ऐसे करके, हमने बाल लगाया ऐसे, वो भागा सीधा। अब मेरी बात सुनो, मैं ऐसे मजाक के लिए बोल रहा हूँ, हमने बल लगाया ऐसे, भागा ऐसे, इसका मतलब समझ में आ रहा है? इसका मतलब ये हुआ कि बल हमारा तिरछा है लेकिन विस्थापन इस तरह से है, नहीं, दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कोण बन रहा है, तो यहाँ फिर कॉस थीटा का मामला आ जाएगा। तो आइए एक बार इसको और बेटर तरीके से अंडरस्टैंड कर लेते हैं। इधर वाला हिस्सा मैं मिटा देता हूँ और मिटा के तीनों ही स्थिति देख लेते हैं कि किन किन स्थितियों में वर्क के बारे में हम क्या कह सकते हैं। ओके, तो वर्क कब जीरो हो सकता है, कब नहीं हो सकता है, सारी चीज़ें, और विद एग्जाम्पल हम बात करेंगे। विद एग्जाम्पल, क्या बात है, उदाहरण के साथ बात करेंगे हम लोग। बहुत मज़ेदार चैप्टर है, इसके कुछ न्यूमेरिकल्स भी करेंगे और मज़ा आ जाएगा सोल्व करके। आप ही के बुक का लूँगा मैं, डोंट वरी। देखिए यहाँ पर कितने केस बनते हैं, जैसे मैं बात करता हूँ केस वन, तो केस वन में अगर मैं बात करूँ तो केस वन में मान के चलिए कि यहाँ पर जो है थीटा की जो वैल्यू है वो जीरो डिग्री है, ठीक, थीटा कुछ वैल्यू जीरो डिग्री है। केस टू की अगर मैं बात करूं, आप देखेंगे केस टू की बात करता हूं मैं, थीटा की वैल्यू जो 90 डिग्री है, और केस थ्री की बात करता हूं अगर मैं, ठीक, तो अगर केस थ्री की बात करूं तो जो थीटा है वो न्यून कोण है। न्यून कोण समझते हैं ना, न्यून कोण का मतलब क्या होता है, जीरो से नब्बे के बीच में हो गया, न्यून कोण हो गया। और एक अधिक कोण भी होता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। चलिए अधिक कोण वाला हटा देते हैं, हालांकि मैं चाहूँ तो बता सकता हूँ लेकिन अभी उसकी ज़रूरत नहीं है तो मैं हटा देता हूँ। तो यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे कि जीरो डिग्री में कैसा बनेगा, यानी कि ऐसा इधर की ओर बल लग रहा है, एफ इधर की ओर लग रहा है, तो ये अगर कोई वस्तु है, ये वाला कोई वस्तु है जहाँ बल लग रहा था, तो ये भी इसी दिशा में आगे बढ़ रहा है, इसी दिशा में आगे बढ़ रहा है, यानी कि इसी दिशा में एस भी हो रहा है, एस भी इसी दिशा में है, एस भी इसी दिशा में है, यानी एफ और एस के बीच में कितना एंगल लग रहा है, जीरो डिग्री लग रहा है। तो यहाँ पर कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी। अच्छा, यहाँ पर नब्बे डिग्री का मतलब बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि आप देखेंगे कि बहुत सारे वृत्तीय गति होता है। कैसा गति होता है, वृत्तीय गति। सर थोड़ा बड़ा बनाइए, अच्छा ठीक है बड़ा बनाते हैं ना, क्या दिक्कत है, बढ़िया बनाते हैं, रेड पेन से बनाते हैं अपना, बढ़िया बढ़िया। देखिए जैसे मान के चलिए कि ये वृत्तीय गति पर गति कर रहा है, तो कोई भी वस्तु है यहाँ पर आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर देखेंगे कि ये कुछ इस दिशा के, ये आगे इसका ये बताता है कि ये विस्थापन इधर की ओर हो रहा है, लेकिन उसका जो बल है वो किधर की ओर लगता है, उसका बल लगता है एफ सी, ये वाला एफ लग रहा है केंद्र की ओर लग रहा है, तो ऑलरेडी यहाँ नब्बे डिग्री बन रहा है इसका। तो हमेशा आप ध्यान देंगे कि वृत्तीय गति पे, वृत्तीय गति पे जो गति होती है उस पे किया गया कार्य क्या होता है, शून्य होता है। किया गया कार्य क्यों शून्य होता है, क्योंकि यहाँ पर जो है कॉस 90 की जो वैल्यू है वो कितनी आने वाली है, जीरो आने वाली है। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप निकालेंगे तो आप क्या देखेंगे, दोनों ही केस में मैं ब्लैक मार्कर से करता हूँ। अगर यहाँ पर मैं डब्लू निकालूंगा, डब्लू क्या होगा, एफ एस कॉस थीटा। तो यहाँ पर देखिए कॉस थीटा का मतलब कॉस जीरो डिग्री, कॉस थीटा लिख देता हूँ, चलिए F S cos zero degree. तो जनरली क्या आ गया, डब्लू इज इक्वल टू क्या आ गया, एफ एस मल्टीप्लाई वन। तो डब्लू कितना आ गया, एफ इंटू एस। इसलिए जनरली हम यही पढ़ते हैं कि जब इस दिशा में काम, इसी दिशा में बल लग रहा हो और इसी दिशा में विस्थापन हो रहा हो, तो सिंपली बोलते हैं W is equal to F into S. लेकिन जब वृत्तीय गति हो या कुछ ऐसा केस हो, इसकी जगह कुछ और केस हो सकता था, जैसे कि ये वाला मान के चलिए, इस वाले केस में एम जी नीचे की ओर लग रहा है और ये वस्तु इधर की ओर जा रहा है जो कूली अपने सर पे ले रखा था। ऐसे बहुत सारी स्थितियां आ सकती है। तो यानी यहाँ पर अगर हम डब्लू निकालेंगे तो डब्लू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ एस कॉस थीटा। तो is equal to F S cos 90 degree. और हम जानते हैं कि एफ एस मल्टीप्लाई जीरो होने वाला, चूंकि कॉस 90 कितना होता है, जीरो होता है। देखिए ये देखिए कॉस 90 कितना होता है, जीरो होता है। यहाँ कॉस जीरो डिग्री कितना था, वन था, वो हमने निकालना आपको सिखा दिया। यानी यहाँ वर्क क्या आ गया, जीरो आ गया। वर्क कितना आ गया, जीरो आ गया यहाँ पर। तो ऐसे स्थितियों में हम कहते हैं कि यहाँ कार्य नहीं हुआ। कार्य नहीं हुआ इसका मतलब ये हुआ कि कार्य नहीं माना जाएगा साइंस की भाषा में। केस थ्री की बात करते हैं, जैसा कि ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, तो केस थ्री में कैसा भी आप एग्जाम्पल ले लीजिए, चाहे ये वाला एग्जाम्पल आप ले लीजिए, मैंने डिटेल आपको बताया इस एग्जाम्पल में, फिर से बनाकर दिखा देता हूँ। जैसे मान के चलिए ये वाला कोई ऑब्जेक्ट है, इस पर बल जो है इधर की ओर लग रहा है और इसकी वजह से जो है इधर लग रहा है बल, लेकिन विस्थापन इस दिशा में हो रहा है, विस्थापन इस दिशा में हो रहा है। यहाँ कुछ ना कुछ थीटा की वैल्यू होगी, अरे होगा कि नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो वैल्यू होगा, और इस दिशा में ये एस लग रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ एस कॉस थीटा हो जाएगा। सो ये हमने बेहतरीन तरीके से सीखा कि किस तरीके से बल को हम कर सकते हैं। आइए आपके Syllabus में आते हैं, ये मैंने आपका बुक खोल रखा है। चलिए कुछ सवाल पूछता हूं मैं आपसे। किया गया स्क्रीन पर दिखाया जाए, किया गया कार्य शून्य होता है। ऑप्शन, जब बल एवं विस्थापन एक ही दिशा में हो, जब एक ही दिशा में हो तब तो शून्य नहीं होगा, ये वाला ऑप्शन नहीं होगा। जब बल एवं पिंड का विस्थापन विपरीत दिशा में हो, विपरीत दिशा में होगा तब भी नहीं होगा, क्योंकि विपरीत दिशा वाला अलग कंडीशन है। जब पिंड पर आरोपित बल पिंड के विस्थापन की दिशा में लंबवत हो, नहीं ये 90 डिग्री हो, तो इस दिशा में क्या होगा, किया गया कार्य शून्य होगा। और डी, जब बल विस्थापन के साथ कोई कोण बनाता हो, तो ये भी नहीं है। यानी कि तीन स्थिति बताया है मैंने, जिसमें से कौन सा स्थिति होगा आपका, ये वाला स्थिति होगा, बीच वाला। अच्छा, अपोजिट वाला भी एक स्थिति बनता है, मैंने नहीं बताया था। केस थ्री में लिख सकता हूँ यहाँ पे, हालांकि डिटेल में नहीं बताऊंगा लेकिन मैं समझा देता हूँ आपको। केस फोर, केस थ्री नहीं, केस फोर हो गया। इस केस फोर में देखेंगे थीटा जो है वो आपका अधिक कोण है, थीटा क्या है आपका, वो आपका अधिक कोण है। तो अधिक कोण का मतलब क्या हो गया, अधिक कोण का मतलब हो गया कि यहाँ पर ये क्या हम हो जाएगा, ये देखिए बल लगेगा इधर की ओर और ऑब्जेक्ट जाएगा उल्टा, एस उल्टा हो जाएगा, बल लगेगा इधर जाएगा इधर, यानी इसके बीच का जो एंगल बनेगा 180 डिग्री का बनेगा। तो ऐसे स्थिति में क्या होता है, मैं आपको उतना निगेटिव वैल्यू तो आएगा नहीं यहाँ पर, आपको आगे सिखा नहीं सकता। तो यहाँ पर जो ये डब्लू होता है वो निगेटिव वैल्यू दे देता है, ये वर्क की निगेटिव वैल्यू आ जाती है, यहाँ पर वर्क की पॉजिटिव वैल्यू आ जाती है, ठीक। यहाँ पर भी क्या है, यह वर्क की पॉजिटिव वैल्यू है, यहाँ शून्य हो गया और ये भी डब्लू यहाँ पॉजिटिव आ जाता है यहाँ पर। तो आपसे क्या पूछा था, कहाँ पर वर्क शून्य होगा, तो जो लंबवत होगा तब शून्य होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हाजिर किया जाए। देखिए, जब किसी पिंड पर, कंप्यूटर महाराज जी स्क्रीन पे अगला सवाल दिखाया जाए, जब किसी पिंड पर 0.01 न्यूटन का बल लगता है तब किया गया कार्य 1 जूल है, पिंड की विस्थापित दूरी क्या होगी। क्या पूछ रहा है आपसे, आपको क्या दे रहा है ये, ये कह रहा है बल। मैं यहाँ सोल्व करता हूँ, यहाँ पे यहाँ सॉल्यूशन करते हैं हम लोग। सॉल्यूशन में क्या कह रहा है, बल दे रहा है, बल कितना दे रहा है, एफ दे रहा है 0.01 न्यूटन दे रहा है, और आपसे क्या दे रहा है, डब्लू, वर्क कितना किया गया, वर्क किया गया 1 जूल किया गया है, और आपसे एस पूछ रहा जा रहा है यहाँ पे, ना कुछ बताए, कुछ एंगल की बात ना हो तो आप ये वाला समझना जो आपके बुक में दिया गया, यानी सिंपल, जिस दिशा में बल लग रहा है उसी दिशा में विस्थापन हो रहा है। तो यहाँ पर फार्मूला आप लगाएंगे W is equal to F into S, तो एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डब्लू अपॉन एफ हो जाएगा। सो डब्लू कितना है, एक है, एक जूल है, तो लिख देते हैं एक जूल। और एफ, एफ कितना है, 0.01, ये है न्यूटन, क्या है, न्यूटन। तो मैंने बताया था डब्ल्यू एफ एस होता है नहीं, न्यूटन मीटर होता है, एक जूल न्यूटन मीटर होता है। तो ये कितना हो जाएगा, देखिए ये वाला ब्रेक करेंगे तो ऊपर वन इंटू हंड्रेड हो जाएगा और नीचे वन बचेगा, और जूल को हम लिख सकते हैं न्यूटन मीटर, और नीचे भी है न्यूटन, न्यूटन से न्यूटन कट गया, यू तलवार लाया खटाक, इधर से लाया खटाक, कट गया। अब ये वन से वन कट गया तो क्या बच गया, एस कितना जाएगा, हंड्रेड मीटर जाएगा। और ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। क्या ऑब्जेक्टिव दिया था, यस ऑप्शन पांच ऑप्शन, वाह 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 क्या बात है, मैंने पहला कुछ ऐसा देखा इसमें पांच ऑप्शन है। चलिए ई वाला पार्ट हंड्रेड मीटर। नेक्स्ट, निम्न में कौन सी परिस्थितियों में कार्य संपादित हुआ है। क्या पूछ रहा है आपसे, कार्य संपादित हुआ इसका मतलब क्या हुआ, कार्य संपादित हुआ है इसका मतलब आपसे पूछ रहा है कि कहाँ पर कार्य हुआ है। चलिए कंप्यूटर महाराज जी स्क्रीन पे सवाल दिखाया जाए तो सवाल आपके सामने ये रहा, क्या हुआ फोन जी? हाँ जी, एक व्यक्ति सीढ़ियां चढ़ रहा है, ठीक है, एक व्यक्ति, समझिएगा इसको, एक व्यक्ति मस्त एकदम से सीढ़ियां चढ़ रहा है, है ना, और दूसरा जो है सैटेलाइट पृथ्वी के चारों ओर बंद बकरीय, बंद बकरीय, बंद चक्रीय कक्ष में घूर्णन कर रहा है, फिर तो ये वाला हो गया, यहाँ पर तो शून्य हो जाएगा, यहाँ पर तो शून्य हो जाएगा। दो टीम रस्साकसी खेल रहे हैं और दोनों टीमें बराबर बल लगा रही है, तो बराबर बल लगा रही है, इसका मतलब पता क्या हो जाएगा? देखिए एक इधर बल खींच रहा है, एक इधर बल खींच रहा है, इसका मतलब पता क्या हो जाएगा? इसका मतलब ये हो जाएगा कि बल जो है एक, एक परिणामी बल शून्य हो जाएगा, मतलब एफ जीरो हो जाएगा। और एक व्यक्ति अपने सिर पर भारी बोझ लेकर खड़ा है, तो अगर कोई व्यक्ति अपने सिर पर भारी बोझ लेकर खड़ा है तो वही कुली वाली कहानी हो जाएगी, वो चले या ना चले, अगर भारी बोझ लेकर खड़ा है तो एम जी नीचे की ओर खींच रहा है। कैसे खींच रहा है? बोले बेटा कहाँ जा रहे हो? तो बोले जा रहे हैं सर पे वजन लेकर जा रहे हैं। धरती माँ बोले अच्छा पहले हमारा बल तो लेते जाओ, खींच रही है उसको, ऐसे खींच रही है। अब वो एकदम से ऊपर करा, भारी लेकर बेचारा चल रहा है, एकदम से चल रहा है, और आप कह रहे हो उसने काम ही नहीं किया है। तो चारों ऑप्शन में कौन सा हो जाएगा सही जवाब? सही जवाब हो जाएगा एक व्यक्ति जो सीढ़ियां चढ़ रहा है, क्योंकि देखिए सैटेलाइट वाला भी नहीं होगा, रस्सा कसी वाला भी नहीं होगा, और जो भारी बोझ लेकर खड़ा है उसका भी नहीं होगा। इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाते हैं। एक और सवाल है, कहता है 500 केजी द्रव्यमान की एक कार 10 मीटर प्रति सेकंड के नियत वेग से, समझिएगा क्या बोल रहा है, 500 केजी द्रव्यमान यानी कि कोई भी वस्तु के बारे में बोल रहा है, उसका जो वस्तु का द्रव्यमान है वो 500 केजी। देखिए डरना नहीं है, आप डर जाते हैं उसी चक्कर में सारा का सारा लफड़ा हो जाता है। डर के आगे जीत है। ये सब की क्या औकात है जो आपको डराए? अरे इतना बढ़िया से हम आपको बता रहे हैं, तोड़ तोड़ के समझा रहे हैं, बस आप थोड़ा सही तरीके से रिटर्न वर्क करो, थोड़ा सा सोल्व करो। अरे ए बी सी डी भी कभी आपके लिए इतना हार्ड था कि आप उसको देखकर भी डरते थे। टेबल, काउंटिंग, ये आपका अल्फ़ा जो आप वर्णमाला पढ़ते हो हिंदी में, ये भी कभी आपके लिए इतने हार्ड थे कि आपको पता नहीं कितना हार्ड लगता था, लेकिन आज के डेट में इतना आसान हो गया, इतना आसान हो गया कि इसको आप बड़े आसानी से सोल्व कर लेते हो। कभी आपके लिए सम्स और माइनस जोड़ घटाव भी बहुत आपके लिए हार्ड होता था, लेकिन आज आप कर लेते हो। क्यों? क्योंकि आपने लगातार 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 काम किया। तो यहाँ पर भी क्या है, समझने वाली चीज़ ही है, एकदम समझते चलते ना मज़ा आ जाएगा एकदम। आइए अगला सवाल करते हैं कंप्यूटर महाराज जी, अगला सवाल स्क्रीन पे पेश किया जाए। ये है आपका अगला सवाल। 500 केजी द्रव्यमान की एक कार 10 मीटर प्रति सेकंड के नियत वेग से खुरदरी क्षैतिज सड़क पर गतिशील है। कार के इंजन द्वारा लगने वाला बल 1000 न्यूटन है। निम्नलिखित बलों द्वारा 10 सेकंड में किए गए कार्य की गणना कीजिए।
पहला ए, कार पर लगने वाले कुल बल द्वारा, बी गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा, सी इंजन द्वारा या डी घर्षण बल द्वारा। तो सवाल आपके सामने है, आइए इसे समझते हैं। देखिए, अगर मैं आपकी जगह होता, मैं एक विद्यार्थी अगर होता तो मुझे मैं कैसे सोल्व करता ये मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं प्रश्न को एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, बार बार पढ़ता और ये समझता कि इसमें क्या दिया गया है। सबसे पहले अंडरस्टैंड करना जरूरी है और साथ में एक मूवी दिमाग में बनाता, वो कार आता, वो सारी चीज़ें पिक्चर होती। तो कहता है ये 500 केजी द्रव्यमान की एक कार है, तो गाड़ी है, दिमाग में पिक्चर हो गया, गाड़ी बन गई। गाड़ी का टोटल मास कितना, द्रव्यमान कितना है, 500 केजी है। इसके अलावा ये क्या बोल रहा है कि 10 मीटर प्रति सेकंड के नियत वेग से आगे बढ़ रही है। नियत वेग का मतलब क्या होता है, एक निश्चित वेग का मतलब है। यहाँ भी 10 मीटर प्रति सेकंड, यहाँ भी 10 मीटर प्रति सेकंड, यहाँ भी 10 मीटर प्रति सेकंड, यानी कि ये रेगुलर जो है 10 10 10, ना 11 ना 15 ना 12 ना 9, यानी कम नहीं, 10 ही से ही जा रही है। ये कह रहा है कार का जो इंजन है, देखिए गाड़ी कैसे चलती है, इंजन कहीं ना कहीं बल लगाता तभी तो गाड़ी आगे की ओर चलती है। तो जो इंजन बल लगा रहा है वो 1000 न्यूटन का लगा रहा है। तो निम्नलिखित बलों द्वारा 10 सेकंड में किए गए कार्य की गणना कीजिए। तो टाइमिंग भी आपका 10 सेकंड दे रहा है। तो अगर मैं यहाँ गाड़ी आपके सामने बना दूं तो आपको मज़ा आ जाएगा, गाड़ी बना दूंगा तो देखिए मैं गाड़ी बनाता हूँ यहाँ पे, ये मस्त जो है ये अपना गाड़ी है, ये, ये गाड़ी यहाँ पर है, ये गाड़ी जो है इस तरह से चल रही है। यहाँ पर क्या-क्या दिया जा रहा है आपको, तो यहाँ एम दिया जा रहा है 500 केजी है, और यहाँ पर जो यू कह लीजिए, वी कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, ये 10 मीटर प्रति सेकंड है। क्यों? क्योंकि ये नियत है, ये नियत वेग है। ये नियत वेग मतलब क्या है, फिक्स्ड है। ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पर नियत, नियत वेग है, यानी फिक्स है, ये जो बदलेगा नहीं। फिर जो आपका बल लगा रहा है इंजन, जो इंजन बल लगा रहा है वो बल लगा रहा है 1000 न्यूटन का बल लगा रहा है इंजन। तो इंजन द्वारा लगाया गया बल कितना हो गया, 1000 न्यूटन हो गया। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं टाइमिंग दे रहा है कितना, 10 सेकेंड। तो पहले ये जान लेते हैं कि ये जो गाड़ी है ये आगे यहाँ तक प-, कहीं तो पहुंची होगी। जैसे मान के चलो 10 सेकेंड लिया तो कहीं तो यहाँ तक आया होगा, कहीं तो आया होगा, बोलो आया होगा कि नहीं आया होगा, कहीं तो आगे तक आया होगा। गाड़ी ऐसे कैसे हो गया सर, हो गया, बस हो गया, क्या करोगे, बस हो गया। गाड़ी बदल कैसे गया, बदल गया यार। तो यहाँ से एक स्थिति से दूसरे, जैसे यहाँ भी क्या है 10 मीटर प्रति सेकेंड और यहाँ भी क्या है 10 मीटर प्रति सेकेंड, तो यहाँ भी 10 मीटर प्रति सेकेंड, यहाँ भी 10 मीटर प्रति सेकेंड है। तो कितना एस डायरेक्शन, मतलब जब हम वर्क निकालते हैं तो W बराबर F इंटू एस होता है। तो हम सबसे पहले यहाँ लिखते हैं W इज इक्वल टू होता है F इंटू एस। तो S तो पता कर लें, क्योंकि बिना S के तो हमको जानकारी दे ही नहीं सकते हैं। तो S क्या होगा, यानी कितना दूरी इसने तय किया है। तो आप देखिए S कैसे निकलता है, अब V is equal to S by T होता है। तो S is equal to क्या हो जाएगा, V into T, क्योंकि V तो बदल नहीं रहा है, तो S is equal to क्या आ जाएगा, 100 Metre per second minus ten second, second से सेकेंड कट गया तो ए सी इक्वल टू कितना आ गया, हंड्रेड मीटर। यानी पक्की बात हो गई कि यह जो गाड़ी है ये कितना गया है, सौ मीटर गया है। कितना गया है, सौ मीटर। यहाँ से यहाँ जो है ये कितना गया है, सौ मीटर। सौ मीटर का डिस्टेंस इसने यहाँ से यहाँ तक तय किया है। तो सौ मीटर का डिस्टेंस तय किया, ये भी पता कर लिया। आइए कुछ और जानकारी ले लेते हैं। यहाँ पर आप ए निकालेंगे, यदि ए निकालेंगे, ए निकालने का मतलब हो गया कि त्वरण जब निकालेंगे तो v minus U by T होता है। तो ये जी, ये क्या हो जाएगा, दस माइनस दस बाई टी, यानी ए कितना आ गया, जीरो आ गया। और जब ए जीरो हो गया तो एफ परिणामी, परिणामी का मतलब समझते हैं रिजल्टेंट, एफ परिणामी क्या हो जाएगा, एम ए, यानी कि एम इंटू जीरो, तो कितना आ गया, जीरो। यानी एक तो पक्की बात ये हो गई कि यहाँ पर जो परिणामी बल होगा वो क्या होगा, शून्य होगा। अगर हम परिणामी टोटल बलों की बात करेंगे वो शून्य होगा। बहुत चालाकी से सवाल दिया है इसने, ये कह रहा है, वो तो बाद में हम देखेंगे कौन कौन बल लग रहा है, पहले तो हम समझ लेते हैं। कह रहा है आपको मैंने सिखाया भी था यहाँ पे कि जब जो है बदलेगा ही नहीं, यहाँ भी दस मीटर प्रति सेकेंड, यहाँ भी दस मीटर प्रति सेकेंड, यहाँ भी दस मीटर प्रति सेकेंड, तो ये एक्सेलरेटर है उसका तो इस्तेमाल ही नहीं हुआ, तो एक्सेलरेटर का इस्तेमाल नहीं हुआ, यानी इसका जो त्वरण है, त्वरण कितना आ गया, त्वरण आ गया जीरो। त्वरण जीरो आने का मतलब समझते हो, जीरो त्वरण का बताता है कि आपका टोटल जो बल लग रहा है वो शून्य लग रहा है, यानी टोटल सिस्टम पे, इस पूरे सिस्टम पे जितने भी बल लगेंगे, पूरे सिस्टम पे जितने भी बल लगेंगे सबको जोड़ कर घटा कर जो भी करके ऊपर नीचे सब शून्य आएगा। तो दो तरह के बलें होती है, एक वाई एक्सिस में होता है, एक एक्स एक्सिस में होता है, देख लेते हैं। तो आइए इसको थोड़ा सा और अंडरस्टैंड करते हैं, समझते हैं। देखिए यहाँ पर मान लेते हैं कि ये वाला गाड़ी है, ये मान लेते हैं बिंदु बना देते हैं, तो नीचे की ओर क्या लगेगा, एम जी गुरुत्व बल लगेगा। नीचे की ओर कौन सा बल लगेगा, गुरुत्व बल लगेगा एम जी। अच्छा अब बात करते हैं गुरुत्व बल लगेगा नीचे की ओर, तो इसका अपोजिट एक लगता है एन, एक एन लगता है जो धरती ऊपर लगाती है, ये इसको बैलेंस कर देगा। अब ये कार का इंजन इधर की ओर है, ये इंजन का बल लग रहा है, ये ये इंजन का बल लग रहा है, इंजन बल लग रहा है ये, और इसके अपोजिट दिशा में इधर घर्षण बल लगेगा। क्या लगेगा इधर, घर्षण बल लगेगा। इसका मतलब ये हुआ कि देखिए जो गुरुत्व बल है, जो गुरुत्व बल है और जो एन है, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे तो रिजल्टेंट जीरो। और इधर भी क्या होने वाला है, जो इंजन का बल लग रहा है उतना ही घर्षण का बल लगेगा। हेलो, जो इंजन का बल लगेगा उतना ही घर्षण का बल लगेगा। कारण, कारण ये है कि यहाँ पर जो है एक नियत वेग से चल रहा है और कह रहा है पूरे की व्यवस्था का जो त्वरण है वो जीरो होना चाहिए, और थोड़ा भी अगर इंजन का बल थोड़ा भी ज़्यादा हो जाएगा तो यहाँ त्वरण पैदा हो जाएगा। त्वरण पैदा होने का मतलब समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जो है एफ की वैल्यू आ जाएगी, एफ की कुछ ना कुछ वैल्यू आ जाएगी, लेकिन एफ का आता है जीरो आना चाहिए। तो इस दिशा में तो जीरो आ ही गया है, इस दिशा में भी जीरो आना चाहिए, तभी तो टोटल शून्य होगा। तो शून्य होने के लिए जरूरी है कि जितना इंजन का बल लगेगा उतना ही घर्षण का बल लगेगा। तो एक चीज़ क्लियर हो गया यहाँ पर कि अगर इंजन का बल एक हज़ार न्यूटन है, तो घर्षण का बल भी कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा। अगर इंजन का बल एक हज़ार न्यूटन है तो घर्षण का बल भी कितना हो जाएगा, एक हज़ार न्यूटन हो जाएगा। आइए नंबर वन, इसने कहा था कि कार पर लगने वाले कुल बल द्वारा, तो कुल बल एफ परिणामी कितना है, तो इजी बता दिया, एफ परिणामी है शून्य, तो यहाँ डब्ल्यू भी क्या हो जाएगा, शून्य, क्योंकि W is equal to F S होता है और एफ जीरो है तो क्या हो गया, जीरो हो गया। भले ही वो विस्थापन कर रहा है लेकिन परिणामी बल तो शून्य है ना, यानी पहला सवाल हो गया शून्य, जवाब क्या आ जाएगा, शून्य आ जाएगा, यानी टोटल बल जो है परिणामी शून्य है तो कार्य भी शून्य हो जाएगा। नंबर टू, गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा, तो अगर हम गुरुत्वाकर्षण बल की बात करें तो गुरुत्वाकर्षण बल में देखेंगे ये गुरुत्वाकर्षण बल और ये एस, इसके बीच में 90 डिग्री लग रहा है। 90 डिग्री लगने का मतलब मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये एफ हो गया ग्रेविटी का, एफ, ए, एफ, एफ ग्रेविटी का हो गया, गुरुत्व हो गया, मैं गुरुत्व लिख देता हूँ, और ये विस्थापन हो गया। तो यहाँ पर वर्किंग कितना हो जाएगा, ऑटोमेटिक डब्लू जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा, तो मैंने यहाँ पहले ही क्लियर कर रखा है कि जब 90 डिग्री होता है तो कॉस 90 डिग्री कितना होता है, जीरो होता है, और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑलरेडी जीरो हो जाएगा, जब भी लंबवत हो तो जीरो होता है। नंबर थ्री, नंबर थ्री कह रहा है आपसे इंजन द्वारा, तो इंजन द्वारा अगर डब्लू इंजन आप निकालेंगे तो डब्लू इंजन निकालेंगे तो एफ इंजन, तो एफ इंजन कितना है, एक हज़ार, एक हज़ार न्यूटन मल्टीप्लाई एस कितना है, एस कितना है, एस कितना निकाला हमने 100 मीटर, तो 100 मीटर से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ गया, दस हजार, एक दो तीन चार, चार आ गया यहाँ पर। ओके ओके ओके, दस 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 के जी के जी के जी के जी दस सेकेंड, एक हज़ार न्यूटन। चलिए यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के बाद जो है तो मल्टीप्लाई जो हम कर रहे हैं यहाँ पर हमसे एक जीरो मिस हो रहा था, एक जीरो और हो जाए क्योंकि हंड्रेड है ये, तो न्यूटन मीटर को जब आप पूरा करेंगे, सोल्व करेंगे तो ऑलरेडी ये जूल में आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि आ गया दस की पावर पाँच जूल आ गया। कितना आ गया, दस की पावर पाँच जूल आ गया। आइए अगर बात करते हैं घर्षण बल द्वारा, तो देखिए जो इंजन बल द्वारा कार्य लग रहा है उतना ही सब कुछ सेम रहेगा, लेकिन क्या आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा। माइनस में क्यों आ जाएगा, मैंने आपको बताया था यहाँ पर कि जब ऐसा हो कि विस्थापन इस दिशा में हो और बल इस दिशा में लग रहा हो, यानी ये बिल्कुल ऐसा हो जाए 180 डिग्री बन जाए तो नकारात्मक हो जाता है। तो यहाँ पर आप क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर आप फोर्थ केस में बोल सकते हैं कि जो आपका ये लग रहा है कौन सा, घर्षण का लग रहा है, घर्षण का बल लग रहा है वो माइनस में 10 की पावर 5 जूल लग रहा है, यहाँ पर माइनस में लग रहा है। तो सारी चीज़ें हमने क्लियर कर लिया।
तो सारी चीज़ समझ में आ गया आपको। अब इसके बाद जो है आगे हम कुछ ऊर्जा वगैरह के बारे में बात करेंगे। तो बहुत मज़ा आया, बहुत पढ़ने में मज़ा आया। नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे, ये पार्ट ऑलरेडी यहाँ हो चुका है, यहीं पर वन पार्ट वाले पार्ट को हम एंड करते हैं। एंड नहीं मतलब कंटिन्यू रहेगा पार्ट टू में। और पार्ट टू में हम जानेंगे ऊर्जा के अलग अलग रूपों के बारे में। जैसे आप साइकिल चलाते हैं तो आपकी कौन सी ऊर्जा होती है, कितनी होती है, कैसे निकाली जाती है। यदि छत पे बैठे हैं तो कौन सी ऊर्जा होगी, कैसे निकालेंगे। पानी में टंक टंकी में पानी है तो उसमें कितनी ऊर्जा होगी। इस तरीके से अगर कोई कूद रहा है तो उसकी ऊर्जा क्यों होगी, ज़्यादा कैसे होगी, कम कैसे होगी, तमाम सवालों के बारे में जाने, जानेंगे। और जो हमने इसको सिखाया है इसके बारे में आप बुक खोल के पढ़ना समझना, मुझे बहुत उम्मीद है कि इतनी मेहनत से मैं पढ़ा रहा हूँ तो आपको भी समझ में आया होगा। और हमेशा एक बात दिमाग में गांठ बांध लीजिए, मैंने एक संजू मूवी, संजू मूवी आपने भी देखी होगी, संजय दत्त के लाइफ के ऊपर जो रणबीर कपूर ने बनाया, तो उनके जो पिता थे, उनके जो पिता थे सुनील दत्त, तो सुनील दत्त जो है हमेशा जो है वो उनके गाड़ी में एक गाना बजाते थे, दुनिया में रहना है तो काम करो प्यारे, काम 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 करो प्यारे। तो एक तो कार्य ये भी सीख लिया आपने, और दूसरा कार्य डिसिप्लिन में रहना सीखिए। क्योंकि देखिए आपके मम्मी पापा आज आपके साथ हैं, तो ऐसा है कि आपके मम्मी पापा के जो मम्मी पापा हैं हो सकता है आज उनके साथ नहीं हैं या कहीं हैं तो कहीं दूर हैं। इसका मतलब ये है कि आज आपके मम्मी पापा को, आज आपके पेरेंट्स को अपने बलबूते पर सारा काम करना पड़ रहा है। तो कल को आपके ऊपर भी सारी जिम्मेदारियां आएंगी, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आएंगी, आपकी भी शादी होगी, आपके बच्चे होंगे, घर परिवार होगा। तो कहने का मतलब है कि अगर अभी से आप जिम्मेदारी लेना सीखेंगे तो उस कंडीशन में होगा ये कि आपको जिम्मेदारी लेना आ जाएगा और आने वाले वक्त में लाइफ के किसी भी मुकाम पे, किसी भी पड़ाव पे आपको कोई कठिनाई नहीं होगी। आप मुझे एक बात बताइए कि आप जो, आपके जो मम्मी पापा हैं, जो आपके पेरेंट्स हैं, वो कहीं ना कहीं से पैसा कमा कर लाते हैं, वो मेहनत करते हैं। वो ये नहीं कहते हैं कि हमें ड्यूटी पे जाना है या काम करना है या मेरा बिजनेस है तो आज नहीं जाएंगे, ये नहीं, उन्हें कोई जगाने नहीं आता है, उन्हें कोई बताने नहीं आता है, उन्हें खुद की जिम्मेदारी होता है कि अगर हम काम नहीं करेंगे तो हमारा घर कैसे चलेगा, घर का राशन कैसे आएगा, घर का किराया कैसे दे देंगे, आपके जो फीस स्कूल का है या ट्यूशन का या जो भी फीस है वो कैसे आएगा। इतनी सारी जानकारियाँ, इतनी सारे उनके सर पे इतना हेडेक होता है कि वो उन्हें ये सारी चीज़ें, जिम्मेदारियाँ ही उन्हें सोने नहीं देती है, ना आलस आने देती है। तो आपकी जो जिम्मेदारी बनती है, घर के अलग-अलग हिस्सों के अलग-अलग लोगों को अपनी-अपनी जिम्मेदारी होती है। जैसे आपके पेरेंट्स की जिम्मेदारी घर को हैंडल करना, चलाना, तो आपकी क्या जिम्मेदारी है? आपकी जिम्मेदारी है जो आपको Syllabus दिया गया है, इस Syllabus को सही तरीके से पढ़ना। आपके पेरेंट्स ये नहीं कहते हैं कि ये बिजनेस मेरे लिए हार्ड है, ये मैं नहीं कर पाऊंगा, भूखे रह जाते हैं। वो नहीं भी समझ में आता, हार्ड भी होता, फिर भी एक्स्ट्रा मेहनत करके उसको पैसे कमा कर आते हैं। तो यहाँ पर आप हिम्मत क्यों हार जाते हैं? जब आप अपने पेरेंट्स से ये उम्मीद करते हैं कि वो आपके लिए मेहनत करके पैसे लाएंगे और आपके सारी चीज़ें पूरे करेंगे, तो कहीं ना कहीं उसी पैसे से आपके पेरेंट्स भी उम्मीद लगाते हैं कि हम भी जो है मेहनत कर रहे हैं तो हमारा बच्चा भी मेहनत कर रहा होगा और अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर रहा होगा।
आपके पेरेंट्स किसी से झूठ थोड़ी बोलते हैं, उन्हें पता है वो बेहतर तरीके से किसको झूठ बोलेंगे, वो आपसे झूठ बोलेंगे, उन्हें तो खुद ही घर चलाना होता है, तो वो क्यों झूठ बोलेंगे कि हम दो घंटा कि दो घंटा जाना था बिजनेस में, ड्यूटी में, कहीं पार्क में चले गए, घूमने चले गए, या फेसबुक चला रहे, WhatsApp चला रहे, वो ऐसा काम नहीं करेंगे क्योंकि उनके ऊपर जिम्मेदारियों का बोझ है। तो आप भी अपनी जिम्मेदारी को समझिए। आपके पेरेंट्स का जो पैसा है वो दो नंबर का नहीं है, मेहनत का पैसा है। एक एक रुपया के लिए बाहर का टेम्परेचर देखिए, चालीस डिग्री से टेम्परेचर है बाहर का टेम्परेचर, फोर्टी डिग्री टेम्परेचर में भी बहुत सारे लोग पेरेंट्स जो काम करने जाते हैं, ऐसे ऐसे कंडीशन में काम करते हैं, या अगर कोई ऑफिस में भी काम करते हैं तो सुबह उनको निकलना होता है, शाम को आना होता है। यही मेहनत किसके लिए करते हैं? आपके लिए करते हैं। एक अकेला आदमी पेट भरने के लिए काफ़ी होता है। वो चाहते तो ये भी बोल सकते हैं पढ़ाई लिखाई छोड़ो और जाके काम करो, कुछ पैसे कमा के लाओ, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्हें पढ़ने का मौका नहीं दिया जाता और आपकी उम्र के हैं और काम कर रहे हैं। तो आप सोच के देखो, भगवान ने आपको एक ऐसे घर में जन्म दिया जहाँ पूरा सपोर्ट है और बहुत सारी चीज़ें आपको भगवान ने आपका हाथ पैर सही दिया, बहुत सारी चीज़ें। अगर कोई लाइफ में आपको दिक्कत भी आ रही है तो आपके पास टेक्नोलॉजी का ज़माना है, कोई फीस नहीं लग रही है पढ़ने के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बस आपको मेहनत करना है, बस आपको क्या करना है, मेहनत करना है। और हमेशा मैं कहता हूँ जुनून जो है, जुनून के लिए कोई दवाई नहीं खानी पड़ती है। जब आप जिम्मेदारी को समझना सीख जाओगे उस समय जुनून आ जाएगा, और जब एक बार आपके पास जुनून आ जाता है तो आपकी रातों की नींद भी उड़ जाती है, मतलब आप बेचैन हो जाते हो, हमेशा अपने काम से प्यार करना सीख जाते हो। तो इस उम्र में मैं कहता हूं अगर जो बच्चे गर्लफ्रेंड से ज़्यादा अपने काम से प्यार करेंगे, काम का मतलब अपने Syllabus से प्यार करेंगे, अपनी जिम्मेदारी को समझेंगे, अपने लाइफ को देखेंगे, अपने माँ बाप के सपने को देखेंगे, तो मुझे नहीं लगता ना वो किसी रास्ते पर भटकेंगे और ना मुझे लगता है कि उनका नंबर कभी कम आएगा। और उनको कोई चीज़ अगर नहीं समझ में आएगी, देखो ये होता है, पहली बार में हो सकता है कि आपको चीज़ें अटपटी लगे, बाद में चटपटी लगने लग जाएगी, या ये भी हो सकता है कि पहली बार में बीस परसेंट समझ में आया, फिर पचास परसेंट समझ में आया। बार बार वीडियो को देखिए, बार बार अंडरस्टैंड कीजिए, क्यों नहीं होगा। आपने अपने दिमाग को, आपका दिमाग कमजोर थोड़ी, आप पागल थोड़ी हो, मेंटल थोड़ी हो, बेवकूफ़ थोड़ी हो, मंदबुद्धि थोड़ी हो, आप स्मार्ट हो, आप हर चीज़ में आगे बढ़ते हो, आपको हर सही गलत की समझ भी आती है। तो इन चीज़ों में क्या दिक्कत है? अब यहाँ पर क्या एग्जाम्पल था, गाड़ी का एग्जाम्पल था। अब आप जानते हैं आम लाइफ में सड़क पे सोचो ना, गाड़ी चल रही है, गाड़ी का पाँच सौ के द्रव्यमान होगा, ऐसे करके जब विजुलाइज करके सोचना शुरू करोगे हर चीज़ आपकी लाइफ में आसान हो जाएगा। ना केवल यहाँ, आगे कहीं भी आगे पढ़ते जाओगे तो ये मेरी बात आपको याद आएगी। सो मिलते हैं अगले पार्ट में दमदार जोशीले अंदाज में। जय हिंद, जय भारत।